Good morning students. Today I am going to teach you some specific rules related to the spellings. Means जब आप English पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, आपको पता है कि आपको किस चीज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, वो है स्पेलिंग्स। आप लोग को तो स्पेलिंग्स भी याद नहीं हो पाती और वो याद नहीं हो पाने के भी कुछ कारण हैं, ठीक है। तो अभी अगर आप ये समझेंगे कि एक स्पेलिंग से ही, मीन्स एक वर्ड से ही बहुत सारे वर्ड बन जाते हैं, कभी उसमें प्रीफिक्स लगता है, कभी उसमें सफिक्स लगता है और इस तरह से वो चेंज होते हैं। सो, थोड़ा सा आज हम यहाँ पे स्पेलिंग्स के बारे में ही पढ़ेंगे कि स्पेलिंग्स में प्रीफिक्स और सफिक्स लगने पर क्या-क्या चेंजेस हो जाते हैं, ठीक है। So the first rule as it is written here, suffix और प्रीफिक्स, ठीक है, डबल एल और full, F U L L, full जैसे कोई वर्ड होता है हम लिखते हैं ना F U L L, full. जब डबल एल किसी शब्द के अंत में सफिक्स या शुरू में प्रीफिक्स के रूप में आता है, जनरली शुरू में प्रीफिक्स के रूप में तो बहुत आ सकता है, मुश्किल से आता है, जनरली ये वर्ड हमेशा सफिक्स के रूप में ही आता है। सफिक्स किसे कहते हैं हम? जो एंड में आते हैं, किसी भी वर्ड के एंड में जो आता है स्पेसिफिक, अभी यहाँ पे अंडरलाइन कर दूंगी मैं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा, उसे हम सफिक्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये जैसे फर्स्ट वर्ड लिखा है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट लिखा है ऑलमोस्ट यहाँ पे, तो ये जो ऑलमोस्ट है, ठीक है, इसमें मैंने डबल एल दिया था, दिया है आपको जस्ट शो करने के लिए, क्योंकि ये पहले डबल ही है। ऑल एक प्रीफिक्स है, ऑल क्या लग गया, प्रीफिक्स, प्री माने पहले फिक्स होने वाला सिलेबल। अब जब हमने इसे ऐड किया, ऑल को मोस्ट के आगे लगाया, तो ये एक एल इसमें से हट जाएगा, ये हो जाएगा ऑलमोस्ट, ठीक है। इट्स वन प्रीफिक्स वाला एग्जाम्पल। अब फेथफुल एक वर्ड दिख रहा है आपको नेक्स्ट, तो अगर मैं बोलूँ फेथ अलग वर्ड है, इसको हम रूट वर्ड बोलते हैं फेथ, इसमें कौन सा सफिक्स लग गया है, फुल। लेकिन जब हम सफिक्स लगाते हैं, हमने जैसे ही पढ़ा, फिर से पढ़ लो कि जब डबल एल किसी शब्द के अंत में या शुरू में प्रीफिक्स के रूप में जोड़कर कोई कंपाउंड वर्ड बनता है तो प्रायः एक एल का लोप हो जाता है, मतलब एक एल आप हटा देंगे, ओनली वन एल ही रहेगा। तो जैसे फेथ में फुल जब ऐड किया तो एक एल आप हटा देंगे, देखो यहाँ पे स्पेलिंग दिख रही है आपको फेथफुल, ओनली वन एल। वैसे फुल फिल, हम्म, अब यहाँ पे देखो full fill, full F U L L full था पहले, उसके बाद उसमें फिल भी, फिल जो वर्ड है उसमें भी एफ I L L होता है। तो पहले वाले डबल एल को भी आपने सिंगल एल किया और फिल में से भी एक एल हटा दिया। मींस प्रीफिक्स में भी अगर वो पढ़ रहा है तो आप एक एल हटा देंगे, सफिक्स में पढ़ रहा है तो तब भी वो एक एल आप हटाएँगे। अब जैसे वेलफेयर है, अगर वेलफेयर वर्ड को मैं स्प्लिट करूँ तो वेल अलग हो गया, फेयर अलग है, बट जब हमने इसको ज्वाइन किया, कंपाउंड एक वर्ड बना दिया, तो एक एल आपका हट गया। ये कुछ सिंपल रूल हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। ऑल वेज, ये A L L all prefix लगा है, प्रीफिक्स मतलब जो पहले लगता है, सफिक्स क्या होता है, जो जैसे फेथ के बाद फुल जो लगा वो सफिक्स है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। <clears throat> जैसे ये है डाउटफुल, डाउट अलग वर्ड है, होना चाहिए था, होता है root word, F U L L लगा दिया हमने उसमें तो डाउटफुल बन गया। लेकिन जब हमने फुल को डाउट से प्लस ऐड किया तो एक एल उसमें से हट गया। वैसे अनटिल, एनरोल, एक ही एल दिख रहा है, ऑलरेडी प्रीफिक्स है ऑल, यूजफुल, यूज के बाद full, and welcome, V sorry W E L L होता है ना वेल, और कम, एक एल हट गया, welcome. Although A double L all prefix था, पर जब वो ज्वाइन हुआ दो के साथ तो बन गया ऑल दो। ब्यूटीफुल में B E A U T I beauty, F U L L full, but एक एल हमने हटा दिया बिकॉज ये एक प्रीफिक्स सफिक्स इसमें लग गया है और एक एल हटाना है। स्किलफुल में भी देखो स्किल, थोड़ा सा इसको समझना आप। अब जैसे स्किलफुल है वर्ड दिख रहा है, skillful, S K I L L skill है पहले, उसके बाद इसमें हमने सफिक्स जोड़ दिया फुल, तो यहाँ से भी एक एल माइनस करेंगे आप, यहाँ से भी हटा देंगे, तब आपकी नई स्पेलिंग बन जाएगी S K I L F U L, skillful. दिख रहा है? So these are some specific rules regarding the spellings. But इसमें भी अब एक्सेप्शन तो English में बहुत सारे हैं। English में जब हम पढ़ते हैं कि पूरी ग्रामर पढ़ने के बाद भी एक बार वो रूल सेट होता है और बाद में वो थोड़ा सा टूट भी जाता है, दैट इज़ कॉल्ड एक्सेप्शन। अब एक्सेप्शन जैसे ऑल राइट दिख रहा है, इसमें नहीं हट रहा है, लेकिन बीच में आपको उसमें ये देखिए ऑल राइट में नहीं हट रहा, ऑल राउंड में भी नहीं हट रहा है एक एल। कुछ स्पेलिंग्स हैं ऐसी जैसे फेयरवेल, इसमें भी नहीं हट रहा है, next L, unroll and etcetera. पर ऐसे भी बहुत सारे वर्ड हमको देखने को मिल सकते हैं, बट स्पेसिफिकली जो कॉमन वर्ड्स हैं, बात तो ये है कि आप जब English रीडिंग करोगे आपको वर्ड्स को अपने माइंड में बैठाना पड़ेगा कि भाई इस वर्ड में ऐसा होता है, but generally it happens, but कुछ वर्ड्स के साथ नहीं होता। अब सेकंड रूल्स हम यहाँ पे पढ़ेंगे, शब्द के अंत में एक व्यंजन, कॉन्सोनेंट्स किन्हें कहते हैं? जब आप ए बी सी डी लिखते हो उसमें से A E I O U means अ, आ वाले साउंड जिनसे प्रोड्यूस होते हैं उन्हें हम वावल कहते हैं। उसके अलावा जो भी बचा, जैसे बी है, सी है, डी है, एफ है, जी, एच, ये सब क्या है, कॉन्सोनेंट है। उसमें अगर पूर्व में एक वॉवल और उच्चारण में अंतिम अक्षर पर जोर पड़े सफिक्स पर, तो सफिक्स जब आप A R, E R, E D, I N G और ई एन वॉवल से शुरू होने के पर आदि जोड़ने पर अंतिम अक्षर को हम क्या कर देते हैं, डबल कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो बी ई जी, अब पहले वो रूल समझ लो क्या कह रहा है कि अगर आपका अंत में एक व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, ये जी इज़ अ कॉन्सोनेंट, ठीक है, और उससे पहले अगर वॉवल है सो ई इज़ वॉवल, ठीक है, और जब हम उसको रीड कर रहे हैं तो स्ट्रेस लास्ट में ज़्यादा पड़ रहा है, beg, beg. So when I say beg, stress is on G. ऐसे वर्ड में जब आप कोई भी सफिक्स ऐड करोगे तो ये लास्ट वाला कॉन्सोनेंट डबल हो जाएगा, जैसे बैग, आप देखो आप बैग, ठीक है, बैग, वैसे ही एडमिट, देखो एडमिट, जब मैंने बोला टी पे स्ट्रेस है सो एडमिटेड, डबल टी हो गया। Slap, slapped, top, topper, double P, bat, batting, forget, forgetting, red, redden, ठीक है। Then next worship, worship, P पे स्ट्रेस है, worship, P double, beg, begged, top, topped, begin, beginning, cut, cutting, lap, lapping, glad, gladden. So these are the rules related to this specific system of spellings, जहाँ पे अगर लास्ट में कॉन्सोनेंट है, उससे पहले वॉवल है और कॉन्सोनेंट पे स्ट्रेस पड़ रहा है रीडिंग में, तो आप उस कॉन्सोनेंट को किसी भी सफिक्स ऐड करने पर डबल कर देंगे, ये हमने पढ़ा, ठीक है। नेक्स्ट एक और वर्ड के अंत में अगर वाई है और वाई के पूर्व में कोई कॉन्सोनेंट है, अब वाई है, जैसे फॉर एग्जांपल एक पहला एग्जांपल सी आर वाई दिया है, वाई है और उससे पहले कॉन्सोनेंट है, ठीक है, तो उसमें अगर कोई भी आप सफिक्स ऐड कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखना, क्योंकि जब आप इसको पास्ट टेंस बनाते हैं किसी वर्ब को, सो इन दैट फॉर्म ये सब होता है। तो क्राई को अगर क्राइट करना है तो क्राइट की स्पेलिंग क्या होगी, क्राई तो रूट वर्ड है, इसमें आप ई डी लगाना चाह रहे हो, दिख रहा है ना suffix. So Y will be removed, Y की जगह में आई ई लग जाएगा, क्या लग जाएगा, I E. So new spelling will be C R I E D, cried. अब यहाँ वहीं आप देखो ट्राई, ट्राई में वाई है, ई डी लग रहा है तो आई ई हो गया, वाई हट गया, ट्राइड। वैसे मैरी, मैरीड जब आप बोलते हो तो वाई हट जा रहा है, आई ई हो रहा है, मैरिड। एम्टाइड, बरीड, बरी, बरी किसी चीज़ को दफनाना जिसे हम कहते हैं बरी, और ई डी जब लग रहा है तो वाई में वाई रिमूव हो गया और आई ई आपने लगाया, बरीड हो गया, ठीक है। <clears throat> वैसे ही स्टडी, आप बोलते हो ना I study in this class, और अगर मैं बोलूँ कि कल मैंने आई जस्ट मैंने चार घंटों के लिए पढ़ा, तो I just studied for four hours, तो कैसे हो जाएगा? <clears throat> देखो स्टडी, लेकिन जब स्टडीड बोलते हैं तो वाई नहीं आएगा, स्टडीड आई ई। ट्राई, वाई है, वाई हट जाएगा, आई ई हो जाएगा, ट्राइज। मैरी, मैरिज, वाई हट गया, आई ई मैरिज। एम्टाइज, एम्टाइज टी आई ई, एम्टायर भी होगा तो टी आई ई आर हो जाएगा। क्राई। अब <clears throat> कुछ स्पेलिंग्स का अभी इसमें फिर हम वही एक्सेप्शन पढ़ेंगे, जैसे अब एक्सेप्शन आ गया, आई एन जी लगाने पर नो चेंज इन वाई, बाकी सफिक्स लगाने में तो चेंज हो रहे थे, लेकिन अगर आप आई एन जी लगाओगे उसी स्पेलिंग में तब कोई चेंज नहीं होगा, सीधा उसी स्पेलिंग के आगे आई एन जी लग जाएगा। जैसे आपको दिख रहा है ट्राई है, आई एन जी लगना है तो ट्राइंग है, यहाँ पे नहीं होगा कि आप आई ई करोगे। क्राई है, C R Y, I N G अगर लगाना है तो क्राइंग हो जाएगा। So these are just another rule कि वाई अगर है एंड में, उससे पहले अगर कॉन्सोनेंट है और आई एन जी के अलावा कोई और सफिक्स लगा रहे हो तो वाई हट जाएगा और वाई की जगह में आई ई आएगा। जैसे हमने ऊपर ये सारा समझ में, होप कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये वाले जो अभी मैंने एक्सप्लेन किया आप लोगों को। नेक्स्ट है, यस, नेक्स्ट रूल नंबर फोर, शब्द के उच्चारण में बीच में अगर ई का साउंड आए, ये थोड़ा सा स्पेसिफिक है, इसको थोड़ा ध्यान से समझना आप लोग, कि, कि अगर ई का साउंड आए तो स्पेलिंग की आ, बीच में अगर ई डबल ई वाला साउंड आए किसी स्पेलिंग में, लेकिन स्पेलिंग में आई ई और ई आई हो तो सी के बाद ई आई, अगर उस स्पेलिंग में सी है तो उसके बाद ई आई हो जाएगा, और अगर अन्य लेटर के साथ आई ई लगाते हैं, फॉर एग्जाम्पल डिसीव, ठीक है, डिसीव है ना, सी ई है तो सी के बाद सी ई आई ही है, दिख रहा है आपको ई आई डिसीव। फिर रिसीव में भी क्या है, ई आई है तो वी ई रिसीव, बट अगर सी ई आई, यहाँ भी देखो C E I, C E, C के बाद ई आई होता है, ई साउंड की बात कर रहे हैं हम, अगर कहीं पर ई साउंड है, अब मुझे डिसीव बोलना है तो सी आ रहा है तो सी ई आई आ रहा है, रिसीव में भी सी आ रहा है तो ई आई ही आएगा, ई आई, सी के बाद ई आई होगा ई साउंड के लिए। सीलिंग में भी सी है तो ई आई साउंड के लिए ई आई ही हम लिख रहे हैं।
ठीक है। लेकिन ग्रीफ, अब थोड़ा सा देखो, ग्रीफ में जी है और आर है। ग्रीफ, जब मैंने हिंदी में अगर ई डबल ई साउंड आ रही ग्रीफ, तो यहाँ पे मैं ग्रीफ के लिए ई आई नहीं बल्कि आई ई करूँगी। देखो सिर्फ सी के बाद ई आई होता है, बाकी कॉन्सोनेंट साउंड के साथ क्या होता है, आई ई, ग्रीफ। इस चीज़ को समझ। थीफ, अब जैसे टी एच, अब मैंने थीफ बोल रही हूँ, अगर मैं हिंदी में लिखूँ तो कैसे होगा, ये होगा ना थीफ, मतलब डबल ई साउंड यहाँ पे आ रहा है ना। तो अगर मुझे इसकी स्पेलिंग बनानी है, क्योंकि हम स्पेलिंग्स के रूल पढ़ रहे हैं, तो स्पेलिंग बनाऊंगी तो टी एच आई ई होगा, आई ई, इस पर फोकस करना है। अगर लेकिन जहाँ पे सी आ रहा है, जैसे रिसीव है सी था, तो वहाँ पे उल्टा हो रहा है, ई आई हो रहा है, आप देख लो इस चीज़ को, ठीक है। So this is clear. Now rule number five about spellings that we are reading. अंत में आई ई आने वाले वर्ड में सफिक्स I N G जोड़ने पर आई ई को वाई में बदल देते हैं। यस, जैसे ये दिख रहा है L I E lie, L I E एक वर्ड है, लाई वर्ड है ना, लाई। सो लाई में अगर I N G जोड़ना है तो आई ई हट जाएगा, अब अब क्या हो जाएगा, L Y I N G, lying. अब टी आई ई टाई, इसमें I N G अगर लगानी है तो T Y I N G tying हो जाएगा, दिख रहा है। तो ये चीज़ें आप देख लो। D I E die, die में अगर I N G लगना है तो dying. V I E Y, so I N G लगेगा तो V Y I N G vying, ठीक। नेक्स्ट है, अगर आपका किसी वर्ड में अंतिम अक्षर लास्ट लेटर वाई है और उसके पूर्व में वॉवल है, क्या है, वॉवल है, वाई से पहले वॉवल है, ठीक है, दिख रहा है, उसके पूर्व एक वॉवल है तो नो चेंज इन वाई, तब हमारे वाई में कोई चेंज नहीं होगा, ये ध्यान रखना। अगर वाई है और वाई से पहले एक वॉवल है तो वाई में कोई चेंज नहीं होगा। जबकि अभी थोड़ी सबसे पहले हमने पढ़ा था, देखो क्या, अगर वाई से पूर्व कोई कॉन्सोनेंट है तब चेंज हो रहा है, लेकिन अगर वाई से पहले वॉवल है, ए वॉवल है, साउंड वॉवल है ना, तो तब कोई चेंज नहीं होगा, सीधा उसमें वो सफिक्स ऐड हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये है, आप अंतिम अक्षर वाई से पूर्व वॉवल है तो नो चेंज। प्ले है, P L A Y play, play के बाद क्या लग रहा है, ई डी, तो क्या बन गया, played, no change. B U Y buy, buy, U का साउंड अ है, buy, buying. Pray, A Y pray, prayed. Obey, obeyed, ठीक है।
फिर आप ये देखो play P L A Y A consonant आ रहा है वाई से पहले player B U Y buy buyer pray E R prayer so in this way ये भी आपको ध्यान रखना है कि अगर कॉन्सोनेंट है तो क्या होगा और अगर वॉवल है तो क्या हो जाएगा। Now the last system here five तक हमने पढ़ लिया है, पर इसमें भी एक्सेप्शन है। अब एक्सेप्शन क्या होता है, मैंने कहा ना कि कुछ रूल्स सेट तो होते हैं लेकिन उनके अपवाद मतलब उनको फॉलो नहीं करने वाले भी बहुत सारे English में वर्ड्स होते हैं। अब जैसे से है, से से में भी क्या है कि वाई है और जबकि ए है, लेकिन जब हम इसको पास्ट टेंस इसमें हम ई डी लगा रहे हैं तो क्या हो जा रहा है, सेड अगर हम करना तो आते हैं इसको तो ये हो जाता है ऐसे I D. अब ये एक्सेप्शन है, इसमें वाई आई में चेंज हो रहा है, ठीक है, जबकि वो रूल कुछ अलग कह रहा है। वैसे पी ए वाई पे है तो पे में पेड हो जाएगा, P A I D paid हो जाएगा, वाई आई में बदल रहा है। वैसे ही डे है, डे का अगर आप एल वाई लगा रहे हो डेली, डे में डी ए वाई डे है ना, डे में भी वाई हट आई में हो जाएगा तो D A I L Y हो जाएगा डेली। तो ये सब आ, कुछ एक्सेप्शंस हैं, बट मेनली आपको रूल्स पता चल गए हैं, बट कुछ वर्ड्स के साथ। अब ये सब चीज़ें वही होती है कि जब हम जितनी रीडिंग करते हैं, जितने हम सारे वर्ड्स को देखते हैं तो हमें क्लियर होता जाता है कि इस वर्ड के साथ तो हमेशा ऐसा रहा हो रहा है और इस वर्ड के साथ ऐसा होता है। नेक्स्ट है, अंतिम अक्षर अगर ई है तो ऐसे वर्ड के अंत में वॉवल से शुरू होने वाला सफिक्स, वॉवल से शुरू होने वाले सफिक्स अगर है तो ठीक है, वॉवल से शुरू होने वाले suffix I N G, E D, E R etcetera जोड़े जाएँ तो अंतिम अक्षर ई का लोप हो जाता है। मतलब अगर I N G, ये I I N G vowel से शुरू हो रहा है, ई डी वॉवल से, लेकिन जैसे अगर एल वाई है मान लो तो ये तो कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है, तो अगर आप इसमें कौन से सफिक्स लगाएंगे जो वॉवल से शुरू हो रहा है तो तब ई हट जाएगा। जैसे लिव वी है, लास्ट में ई दिख रहा है ना, और I N G जोड़ रहे हैं, आई किससे शुरू हो रहा है, I N G, L I V E live है, इसमें आप I N G जोड़ रहे हो, आई किससे शुरू हो रहा है, वॉवल से, तो क्या हो, क्या बोला था रूल हमारा, क्या कह रहा है, what is the system is saying कि ई हट जाएगा, तो L I V I N G हो जाएगा living. So these are the example, come, coming, bite, biting, ठीक है, बाइटिंग ये गलत स्पेलिंग है, बाइटिंग होना चाहिए यहाँ पे, बी I T, batting नहीं है। लव, लविंग, लिव, लिवर, ठीक है, come, comer, love, lover, love, loved, क्योंकि ये सब वॉवल से शुरू होने वाले सफिक्स लग रहे हैं, समझ में आ रहा है, तो इसलिए ई हट जाएगा वहाँ पर और बाकी पोर्शन। अब ई हटना मतलब आपको समझ में आ रहा है क्यों हटेगा, क्योंकि उसके बाद फिर से एक वॉवल आ रहा है, इसलिए।
सो होप कि मैंने जो बोला और जो भी आज आप लोगों ने सीखा आपको समझ में आया। आप ध्यान से उसको बार बार सुनना, खुद इसमें जो रूल्स लिखे हुए हैं उसको पढ़ लेना, हिंदी में ही लिखे हुए हैं, ये आप ही के हिसाब के मैटर लिया हुआ है मैंने। सो, इसको देखना, समझना, ठीक है। और जब इससे आपको किसमें मदद मिलेगी, जब आप लिखेंगे तो आपको याद रहेगा कि हाँ इन स्पेलिंग्स में ये होना है, अगर मुझे उसका पास्ट टेंस बनाना है, अगर मुझे उसमें आईएनजी फॉर्म जोड़ना है तो क्या-क्या चेंजेस आएंगे। Hope it's clear to all of you. You can write down it in your fair notebooks and revise, practice and use while you are writing, reading. ठीक है, जब आप राइटिंग कर रहे हो तो तब आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी, जिससे कि आपके वर्ड्स बिना रटे ही आपको वर्ड्स आने लगे। ठीक है, थैंक यू।